सबको खाने के अंद में मिठाई खाना अच्छा लगता है। जो सामगरी हमें चाहिए वो है खजूर, दूद, सलरी कॉनफलार या मैदे की पानी के साथ पिसी हुई शक्कर, बुने हुए तिल, मक्खन और ये है समोसा पट्टी या वॉन्टन रैपर्ज। तो हमने मिलाया है मक्खन, विसी हुई शक्कर, खजूर और तिल, इसे मिक्स करके बाजू पे रखिए, जिसके बाद हम एसेंबल करेंगे वॉन्टन्स को। मेरी स्टफिंग लग रही है थोड़ी सी ज्राइ, तो मैं इसमें डालूँगी सिर्फ एक से दो चमश दूद। आप यहाँ पे डाल सकते हैं क्रीम, और ध्यान रही है सब कुछ अच्छे से मिल जाए, अब हम तयार हैं वॉन्टन्स को रैप करने के लिए, मेरे पास है गीला कपड़ा जिसमें मैंने रखे वॉन्टन्स रैपर्स, आपको ध्यान रखना हुगा कि यह रहे डैम क्लोथ मे नहीं वरना यह सूख के पड़ जाएंगे, तो मैं बाकी के वापस रख दूँगे उसमें, निकालेंगे यह वॉन्टन्स रैपर, मैंने उसको वरगा कारा कार दिया है, तो लेंगे थोड़ा सा स्टफिंग, ध्यान रहे सिर्फ थोड़ा सा, अब सलरी को यूज करेंगे ग और कोई भी अगर हवा का पॉकेट हो, तो उसे निकाल लेंगे ऐसे दबा करके, और बाकी भी ऐसे ही बना लीजिए, अब हम तयार है तलने के लिए हमारे डेट और सेसमी सीड वॉन्टन्स, सारे हमारे वॉन्टन्स तल चुके हैं बहुत सुन्दर तरीके से, उनको तिश्यू पेबर पे निकालेंगे ताकि ज़्यादा तेल निकल जाए, और फिर ये गरम हो तब उस पे छिड़केंगे पिस्यूई शक्कर, जब गरम हो तब ही शक्कर छिड़के याद, वरना ये नहीं चिपकेंगे, हमारे वॉन्टन्स अब तयारे सर्फ होने के लिए, ये सबसे स्वादिश लगते हैं जब हो थोड़े से गरम, अच्छा होगा जब आप इसे सर्फ कर रहे वाले हों तब ही तले, आज हमने लिया है खजूर और तिल हमारे स्टफिंग के तोर पे, लेक पॉप्शन्स हैं बहुत सारे, तो बनिये क्रियेटिव और आज ही बनाईए इने